Welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जल्दी से क्लास में जुड़ जाइए जिससे कि हम अपनी जो क्लास है वो रेगुलर तरीके से स्टार्ट कर सकें। सभी लोग आएंगे जल्दी से फटाफट से क्लास में, और एक बार ग्रुप में शेयर कर दीजिए आप लोग। एक बार आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में हमारे वाले में शेयर कर दीजिए। आज हमने ग्रुप में शेयर नहीं किया है, आप लोग फटाफट से कर दीजिए ग्रुप में, ठीक है। फिर अपनी क्लास को हम रेगुलर तरीके से स्टार्ट करें। एंड एक बार सभी लोग बताएंगे कंफर्म तरीके से क्या हमारी ऑडियो वीडियो एकदम क्लियर है। बताएंगे सभी बच्चे कि ऑडियो वीडियो एकदम क्लियर है ना, सब कुछ सही है? Very good. चलिए आ जाइए क्लास में सभी लोग, फिर अपनी क्लास को स्टार्ट करें। हमने लास्ट क्लास में काफ़ी सारे कलाकार करवा दिए थे और 60 क्वेश्चन तक हमने कंप्लीट करवा दिए थे आपके कलाकार, ठीक है। आज हमें 61 से स्टार्ट करना है, फटाफट से क्लास में आ जाइए, फिर अपनी क्लास को स्टार्ट करें। और बिल्कुल मिक्स क्वेश्चंस चलेंगे आप लोगों के, ठीक है। हम्म, अभी तो बंगाल के कलाकार देखेंगे और फिर इसी के जस्ट बाद आपके आधुनिक और समकालीन कलाकार भी जुड़ जाएंगे, ठीक है। हाँ, ऑल क्लियर मैम जी, वेरी गुड, शाबाश। आ जाइए जल्दी से, शाबाश। चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास को, ठीक है। हाँ, सभी लोगों को good morning, good evening, Radhe Radhe और जय श्री कृष्ण, नमस्ते, प्रणाम, गुड आफ्टरनून। चलिए, तो हमने 60 क्वेश्चन तक लास्ट क्लास में हमने पढ़ा दिया था, ठीक है। अब हमें पढ़ना है 61 से, तो आ जाइए क्लास में। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिया है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने उम्र के सातवें दशक में किसे अपनाया था? बताइए। नृत्य कला को, चित्रकारी को, सितार को, तबला को, किसको अपनाया था? बताएंगे सभी लोग। वेरी गुड, शाबाश। ऑप्शन बी होगा, इन्होंने चित्रकारी को अपनाया था, ठीक है, सातवें दशक में। आगे है, नई दिल्ली में भारतीय रिजर्व बैंक में स्थापित यक्ष यक्षिणी नामक मूर्ति शिल्प किसके द्वारा निर्मित है? डीपी राय चौधरी, प्रदोष दास गुप्ता, राम किंकर बैज, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा आंसर? सभी लोग बताएंगे 62 का। शाबाश, वेरी गुड, बहुत अच्छा रिप्लाई आ रहा है आप लोगों का, बहुत सही। ऑप्शन सी होगा राम किंकर बैज, ठीक है, यक्ष यक्षिणी पूछा गया है, ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, टैगोर का व्यक्ति चित्र किसकी कृति है? TP Roy Chowdhury, A N Tagore, Ram Kinkar Baij, M F Husain. बताइए 63।
हाँ शाबाश, आ जाइए जल्दी से। टैगोर का व्यक्ति चित्र पूछा गया है, आपका आंसर किसकी कृति है? हाँ वेरी गुड, आंसर की बात करेंगे ऑप्शन बी होगा, ये है अवनींद्रनाथ टैगोर की। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लास्ट जर्नी नामक जो चित्र है वो किसने बनाया है? अवनींद्रनाथ टैगोर ने, डीपी राय चौधरी ने, हलदार ने या फिर यामिनी राय ने? बताइए 64। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छा आंसर है आप लोगों का, शाबाश। ऑप्शन ए होगा, ये अवनींद्रनाथ टैगोर ने बनाया है, कौन सा? लास्ट जर्नी। ठीक है, आगे चलते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर की पहचान किस रूप में नहीं की जा सकती है? चित्रकार हैं, मूर्तिकार हैं, साहित्यकार हैं या फिर कवि हैं? बताइए। चित्रकार तो है ही, साहित्यकार भी हैं, कवि भी हैं, लेकिन ये मूर्तिकार कब हुए ये तो हमें पता नहीं है। ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, आगे है, निम्नलिखित में से कौन अबन ठाकुर के नाम से जानते हैं? बताइए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, किसको हम अबन ठाकुर बोलते हैं? शाबाश, बताएंगे सभी। Very good, option A Abanindranath Tagore को ही हम अबन, अबन ठाकुर बोलते हैं। ठीक है, आगे, निम्न में से किसमें मतलब किसने कांस्य माध्यम में भी मूर्तियां बनाई हैं? बताइए कौन है वो? शांति दवे हैं, सोमनाथ होर हैं, गगनेंद्र नाथ टैगोर हैं, राम कुमार हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छे रिप्लाई आ रहा है, वेरी गुड, शाबाश। ऑप्शन बी ये है सोमनाथ होर। ठीक है, आगे चलते हैं। शांति निकेतन में कला भवन की स्थापना कौन से टाइम पर होती है? 1901, 5, 19, 21। बताएंगे सभी लोग। शांति निकेतन में कला भवन की बात हो रही है, किसकी? कला भवन की स्थापना। हाँ, आंसर होगा ऑप्शन सी 1919 में। ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ जाते हैं। अवनींद्रनाथ टैगोर के जो चित्र हैं वो कौन से टाइप के हैं? बंगाल, यूरोपीय शास्त्रीय या फिर बताइए क्या होगा 69 का? हम्म, देखकर ही आंसर बता देंगे तुरंत। हाँ, ऑप्शन ए होगा, ये है बंगाल पुनर्जागरण काल के चित्र मिलते हैं। ठीक है, वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वह कौन से चित्रकार थे जिनकी कर्म भूमि जोरांस्को थी? डीपी राय चौधरी, अवनींद्रनाथ टैगोर, गगनेंद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस। बताइए 70 का क्या होगा? जोरांस्को किसकी जन्मभूमि है? हाँ, ये ऑप्शन बी हो जाएगा, ये है अवनींद्रनाथ टैगोर की। ठीक है, आगे अवनींद्रनाथ टैगोर की चित्र की जो मतलब शैली है वो कौन सी है? बताइए, सिंपल क्वेश्चन है ये।
हाँ, बार बार पढ़ते आ रहे हैं, ऑप्शन बी ये बंगाल शैली है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किसे नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? बताइए। बी शांताराम को, महात्मा गांधी को, रविन्द्रनाथ टैगोर को, जवाहरलाल नेहरू को। किसको? चलिए शाबाश, वेरी गुड, आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में। ठीक है, आगे चलते हैं, किसका पूर्णतः भारतीय शैली में बना प्रथम चित्र शुक्लाभिसारे है? बताइए। 73 शुक्लाभिसारे पूछा गया है, शाबाश, ऑप्शन सी होगा, ये हैं अवनींद्रनाथ टैगोर। ठीक है, आगे, आधुनिक भारतीय कलाकारों में से किस कलाकार ने मुगल और राजस्थानी चित्रों को अपनी अभिव्यक्ति का आधार बनाया है? राजा रवि वर्मा, यामिनी राय, अवनींद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस। बताइए 74 का क्या होगा? हम्म, मुगल और राजस्थान की बात हो रही है तो आंसर कहाँ जाएगा आपका? शाबाश, ऑप्शन सी हो जाएगा, अवनींद्रनाथ टैगोर। ठीक है, आगे अब पूछा गया है नंदलाल बोस का जन्म कब होता है? बताइए जल्दी से फटाफट से। 75, हम्म, बताना है सभी लोगों को 75 का क्या होगा? शाबाश, बहुत सही, ऑप्शन बी हो जाएगा, यह है 1882 में होता है। कहाँ होता है ये भी बता दीजिए आप लोग तो मजा आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रावणकोर मंदिर जो है इसमें हरिजन प्रवेश उद्घोषणा, ये कांस्य मूर्ति कहाँ पर रखी, मतलब किसकी है ये पूछा गया है, किसने बनाई है इस मूर्ति को? वी एस गायतोंडे, अमृता शेरगिल, रविन्द्रनाथ टैगोर, डीपी राय चौधरी। बताइए 76 का क्या होगा? शाबाश, बिहार मुंगेर में हुआ था नंदलाल बोस का। ठीक है, याद रखना है। बताइए 76 पे आइए फटाफट से। हाँ, ये त्रावणकोर जो मंदिर है इसमें पूछा गया है इसकी जो मूर्ति बनाई है वो डीपी राय चौधरी ने। ठीक है, आगे चलते हैं, नंदलाल बोस की पेंटिंग जो है वो किस माध्यम में बनी हुई है? ऑयल, जल रंग, तेल रंग, टेम्परा। बताइए 77 आंसर क्या होगा? नंदलाल बोस की पेंटिंग किस माध्यम में बनी है? तो याद रखना है ऑप्शन डी होगा, टेम्परा माध्यम में। ठीक है, वेरी गुड। आगे चलते हैं। हेलो, क्या हो गया, आवाज नहीं आ रही है? चलिए ठीक है, आ जाइए, आ जाइए 78 पे। हाँ, आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, ये है महात्मा गांधी। ठीक है, आगे चलते हैं। नंदलाल बोस जो है ये कौन से शिक्षण संस्थान से संबंधित थे? लाहौर, लखनऊ, मुंबई, शांति निकेतन। हाँ चलिए आ जाइए, अब सही है। 79 का क्या होगा?
आंसर होगा ऑप्शन डी, ये है शांति निकेतन। ठीक है, आगे, निम्न में से वह कौन सा कलाकार था जिसने बंगाल शैली में नवीन प्रयोग किया है? बताइए 80 का क्या होगा? A N Tagore, Rabindranath Tagore, Nandlal Bose, Haldar. 80 पे आएंगे, शाबाश, वेरी गुड। जिसने बंगाल शैली में नवीन की बात हो रही है, नवीन प्रयोग की बात, ऑप्शन सी ये है नंदलाल बोस। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म, अवनींद्रनाथ टैगोर जो है वो किस भारतीय आधुनिक कला आंदोलन से संबंधित हैं? तंत्र कला, सिंक्रोनिज्म, सुरीलवाद, बंगाल स्कूल। बताइए क्या होगा 81। आ जाइए, काफी सारे क्वेश्चंस करवाने हैं आज हमें कलाकारों से। ठीक है, सभी लोग आ जाइए क्लास में। हाँ, अवनींद्रनाथ की बात हो रही है, बंगाल स्कूल होगा। नेक्स्ट है Indian society of oriental art नामक जो संस्था है इसकी आधारशिला किसने रखी है, ये पूछा गया है आपसे। रविन्द्रनाथ टैगोर ने, नंदलाल बोस, गगनेंद्रनाथ टैगोर, इनमें से सभी। बताइए 82। हाँ, Indian society of oriental art याद रखना है किसने रखी है। आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी होगा, ये गगनेंद्रनाथ टैगोर ने रखी है। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, आज हमें ये बताना है कि रात में 9 बजे आपकी अवनींद्रनाथ टैगोर की जो आ, क्लास लगी हुई है ना, उसको जरूर देख लीजिएगा आप लोग। केवल उस क्लास से ही, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है आपको। केवल एक क्लास में अवनींद्रनाथ टैगोर को पढ़ लीजिए, इसके अलावा केवल आपको एमसीक्यूज लगाने हैं, बाकी कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा फिर। ठीक है, चलिए आ जाइए। हाँ, ईवी हैवेल के साथ मिलके। चलिए इस पे बताइए 83 का क्या होगा? कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में नंदलाल बोस किसके साथ मिलकर म्यूरल बनाए थे? बताइए 83 का। शाबाश, आंसर होगा ऑप्शन बी, ये है यामिनी राय के साथ मिलकर। ठीक है, चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्यों में नहीं है? डीपी राय, नंदलाल बोस, हलदार, गोपाल घोष। ठीक है, हाँ हम सही है। आ जाइए, बताइए आंसर करेंगे सभी लोग 84, वेरी गुड। हाँ, आंसर की बात करेंगे ना तो आंसर आपका सही होगा ऑप्शन डी, ये है गोपाल घोष। ठीक है, आगे चलते हैं। शांति निकेतन में मध्ययुगीन हिंदू संत इस इनके भित्ति चित्रों का जो निर्माण किया है वो किसने किया है? विनोद बिहारी मुखर्जी। थोड़ा सा क्वेश्चन ज्यादा है इस वजह से हम थोड़ा स्पीड बढ़ाए हुए हैं। ठीक है, आ जाइए 85 पे। हम सोच रहे हैं जितनी जल्दी से जल्दी वाले क्वेश्चंस हो जाएं तो फिर इनका रिवीजन भी करवा दें आपको एक बार फिर से। 85 का क्या होगा? आंसर होगा ऑप्शन ए, ये है विनोद बिहारी मुखर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बंगाल शैली के चित्रकार नहीं है? शारदा उकील, सुधीर रंजन खास्तगीर, ईश्वरी प्रसाद, मुकुल डे। बताइए 86।
हाँ, आंसर की बात करेंगे। हाँ शाबाश, सभी लोग टाइम से आया करें, ठीक है। जो टाइम, जो टाइम आपको दिया जाता है उसी टाइम पे आया करिए आप लोग, ठीक है। गंदे बच्चों वाली हरकतें करते हैं। ऑप्शन सी ये है ईश्वरी प्रसाद। आगे नेक्स्ट है, आधुनिक भारतीय चित्रकला के पितामह कौन थे? ए एन टैगोर थे, रविन्द्रनाथ टैगोर थे, जी एन टैगोर थे, इनमें से कोई नहीं थे। बताइए 87 का क्या होगा? हम्म, इस पे आइए। चलिए आंसर की बात करेंगे, बिल्कुल ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है अवनींद्रनाथ टैगोर, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता आर्ट विद्यालय के प्राचार्य पूछे गए हैं, क्या होगा आंसर 88 का? हम्म, कलकत्ता आर्ट विद्यालय के प्राचार्य पूछे गए हैं तो याद रखना है। पीछे क्यों हो रहे हैं आप लोग, आइए आराम से फटाफट से। हम्म, आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है ऑप्शन ए ईवी हैवेल, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, पूछा गया है इनमें से कौन असंबद्ध है? बताइए। केसीएस पणिक्कर हैं, अमृता शेरगिल हैं, ए एन एस बेंद्रे हैं या फिर मुकुल चंद्र डे हैं। बताइए क्या हो जाएगा आंसर? हम्म, शाबाश, आएंगे सभी लोग फटाफट से। चलिए वेरी गुड, हम्म, वेरी गुड। इनमें से असंबद्ध पूछा गया है तो आंसर की बात करेंगे, आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल सही है, मुकुल डे हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे चलते हैं, प्रोफेसर जो मदन लाल नागर थे वो पूछे गए हैं, कौन थे? चित्रकार थे, मूर्तिकार थे, लेखक थे, ग्राफिक कलाकार थे। बताइए क्या हो जाएगा आंसर, फटाफट से करेंगे सभी लोग। हाँ ये सब बंगाल स्कूल के हैं, ठीक है। अभी आगे बढ़ेंगे आधुनिक वाले, ठीक है। हम्म, चलिए आ जाइए फटाफट से। हम्म, चलिए प्रोफेसर मदन लाल नागर पूछे गए हैं ना, तो आंसर होगा आपका क्या? ऑप्शन ए होगा, ये चित्रकार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रोफेसर मूर्तिकार जो चिंतामणि हैं, चिंतामणि कर निम्न में से किस ललित कला विद्यालय में प्राचार्य थे? बताइए। हाँ सभी लोग टाइम से आया करें, ये सब बंगाल स्कूल के हैं। हाँ आ जाओ जल्दी से, धड़कन तेज करने वालों आ जाओ। हाँ इनका सब गुर्दा फेफड़ा किडनी सब कुछ निकल आता है बाहर, अगर कोई इनका सहपाठी ना आए क्लास में तो इनका बन ही नहीं सकता है। बताइए 91 का क्या होगा? बिल्कुल option A Calcutta college of art. आगे बढ़ते हैं, पैन एशियनिज्म ये किससे संबंधित है? बताइए क्या होगा 92?
ऑप्शन ए ये है एशियाई कला अवधारणा, ठीक है, इससे पैन एशियनिज्म संबंधित है। आ जाओ फटाफट से, शाबाश, वेरी गुड। आगे नेक्स्ट है लखनऊ कला महाविद्यालय के प्रथम प्राचार्य पूछे गए हैं आपसे। 93 का क्या होगा बताइए। आप लोग धीमे क्यों हो गए हैं? धीमे नहीं होना है भाई। हाँ, ऑप्शन सी ये है असित कुमार हलदार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आनंद कुमार स्वामी की जो प्रिय पत्नी थी वो कौन थी बताइए। स्टेला ब्लाच, स्टेला क्रैमरिस, रत्ना देवी, इनमें से कोई नहीं। 94 हम्म आनंद कुमार की पत्नी पूछी गई है, क्या होगा आंसर? थोड़ा स्पीड बढ़ा लो। हाँ, ऑप्शन ए होगा ये ब्लाच थी, ठीक है, स्टेला ब्लाच। आगे चलते हैं, वर्ष 2008 में प्रकाशित पेंटिंग्स ऑफ अवनींद्रनाथ टैगोर प्रसिद्ध पुस्तक किसकी है? पर्सी ब्राउन की है क्या? अवनी सॉरी आनंद कुमार स्वामी की है, आर शिव कुमार की, किसकी है बताइए। 95 हम्म paintings of Abanindranath Tagore important question है, ऑप्शन सी शिव कुमार की है, ठीक है, याद रखना है। आगे चलते हैं, इनमें से कौन कलाकार आज बंगाल का प्रसिद्ध कलाकार है बताइए। गणेश पाइन, मनीषी डे, गणेश हालोई, इनमें से सभी। बताइए 96 का क्या होगा? हाँ, वेरी गुड, आ जाइए जल्दी से। 96 बंगाल का प्रसिद्ध कलाकार पूछा गया है आपसे, ऑप्शन सी होगा गणेश हालोई, ठीक है। आगे ए एन टैगोर के पुनर्जागरण काल में तकनीकी दृष्टिकोण से भारतीय चित्रकला की क्या then है? तेल रंग, मिश्रित रंग, वॉश चित्रण, पेस्टल रंग, बताइए। संतानवे पे आइए। आप लोग एक बार नीचे जो क्लास चलते टाइम जो लाइव लिखा होता है ना, एक बार सभी लोग उसमें टच कर दीजिए तो आप लोग बिल्कुल आगे आ जाएंगे हमारे साथ। आप लोग पीछे चल रहे हैं, लाइव वाले उसमें जो, जो लिखा होगा उसको टच कर दीजिए। हाँ, ऑप्शन सी ये है वॉश चित्रण। नेक्स्ट, किस चित्रकार ने ठेठ यूरोपियन शैली में चित्रकारी की है बताइए। बताओ। नंदलाल बोस, अवनीनाथ, राजा रवि वर्मा, उपरोक्त में से कोई नहीं। 98 पढ़ लो। हम्म, बताइए 98 का क्या होगा? ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हो जाएगा, ये है राजा रवि वर्मा, ठीक है, ठेठ यूरोपीय। पूछा गया है अवनींद्रनाथ टैगोर की कलाकृति है आउल एंड बर्ड, ये जो है ये कौन से माध्यम में बनी है? ये तो बहुत ज्यादा फेमस है, सभी से बनना चाहिए ये क्वेश्चन, बताइए। हम्म, 99 पे आएंगे, बिल्कुल ऑप्शन ए ये है कास्ट, ठीक है। आगे चलते हैं, किस कलाकार ने काष्ठ और कपड़े के बने कुटुम काटम शिल्प कृतियों की रचना की है? बताइए। रविन्द्रनाथ टैगोर, अवनींद्रनाथ टैगोर, राम किंकर बैज, अजीत चक्रवर्ती। 100 पे आएंगे, शतक लग चुका है, फटाफट से आ जाइए। क्या होगा? कुटुम काटुम की बात हो रही है, किसने बनाया है? ऑप्शन बी हो जाएगा अवनींद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है, वेरी गुड। आगे चलते हैं, अवनींद्रनाथ के दल में निम्न में से कौन नहीं था पूछा गया है, बताइए। ये सभी दल दिए हैं, अब बताइए इनके दल में कौन नहीं था, बताइए। जैसे आप लोगों का दल होता है ना, जैसे बजरंग दल बहुत फेमस है इस टाइम पे, बताइए इनके दल में कौन नहीं था? तो याद रखना है ऑप्शन डी हो जाएगा, रविशंकर रावल नहीं थे, बल्कि ये सभी थे, ठीक है। आगे चलते हैं, अवनींद्रनाथ टैगोर का टेम्परा व वॉश पद्धति में बना चित्र यात्रा का अंत कहाँ संग्रहित है? बताइए। अभी लाइव में चलिए, ठीक है, जो छूट चुके हैं ना आप लोग बाद में देख लीजिएगा। आ जाइए, क्या होगा बताओ। 102 का, अवनींद्रनाथ टैगोर का टेम्परा व वॉश पद्धति में बना चित्र यात्रा का अंत का संग्रह पूछा गया है आपसे, बताइए सभी लोग। ऑप्शन ए होगा राष्ट्रीय कला संग्रहालय नई दिल्ली में इसको संग्रहित किया गया है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, अवनींद्रनाथ टैगोर जो हैं वो प्रवर्तक हैं किस चीज के? भारतीय व ईरानी कला परंपरा के, भारतीय परंपरा और यूरोपीय यथार्थवाद के, या फिर ईरानी। बताइए क्या होगा 103। हम्म, फटाफट से स्पीड में 103 पे आएंगे, बिल्कुल ऑप्शन बी होगा भारतीय परंपरा व यूरोपीय यथार्थवाद, ठीक है। आगे चलते हैं, नंदलाल बोस के द्वारा चित्रित है शिव व सती चित्र कहाँ सुरक्षित है? बताइए। नई दिल्ली, दोनों नई दिल्ली हैं, आंध्र प्रदेश है, प्रयागराज है। अब बताइए कहाँ पर है, कौन सी वाली नई दिल्ली, पुरानी या फिर नई वाली, बताइए। हाँ नई नई, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा राष्ट्रीय कला संग्रहालय नई दिल्ली में, ठीक है। हम्म, शाबाश। आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन बी होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, नंदलाल बोस ने अपना प्रसिद्ध चित्र दांडी मार्च कौन सी विधि में बनाया है पूछा गया है, बताइए। टेम्परा में, तेल में, वॉश में, लीनो कट में। 105 पे बताएंगे सभी लोग। दांडी मार्च कौन से माध्यम में बना है?
बिल्कुल ऑप्शन डी होगा, ये है लीनो कट में बना है। ठीक है, कागज पर जल रंग से बना चित्र रासलीला, इसके चित्रकार कौन है? बताइए सभी लोग। 106 ऑप्शन सी होगा, ये क्षितींद्रनाथ मजूमदार हैं। ठीक है, सभी लोग बिल्कुल साथ में चलिए, आ जाइए जल्दी से, फटाफट से साथ में चलिए, जो छूट गया है उसको बाद में देखिएगा, पीछे पीछे रिप्लाई कर रहे हैं आप लोग। चलिए बताइए, मोहम्मद अब्दुल रहमान चुगताई का प्रसिद्ध चित्र राधिका कहाँ पर सुरक्षित है? बताइए, राधिका को कहाँ रखा गया है, राधा रानी को? बताओ फटाफट से, स्पीड में। हम्म, याद रखना है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में इसको रखा गया है। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। वर्ष 1940 ईस्वी में चित्रित है मेघदूत श्रृंखला किसने बनाई है? बताइए, 1940 की है। बताइए, चार ऑप्शन है आपके सामने, किसने बनाई है इसको, मेघदूत को? चलिए वेरी गुड, शाबाश। ऑप्शन बी होगा, ये राम गोपाल, राम गोपाल विजयवर्गीय ने बनाया है। ठीक है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, राम गोपाल विजयवर्गीय को उनके किस काव्य संग्रह पर राजस्थान अकादमी ने कविता पुरस्कार से सम्मानित किया है? बताइए, कविता पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है? 109 नंबर पे आएंगे सभी बच्चे। अभिसार निशा, तीन नारियां घड़ा लिए हुए, अभिज्ञान शाकुंतलम, उमर खय्याम। बताइए किसके लिए? वेरी गुड, ऑप्शन ए होगा, ये है अभिसार निशा के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो भारत माता शीर्षक चित्र किसने बनाया है, पूछा गया है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अवनींद्रनाथ टैगोर ने, श्री पूर्ण घोष ने। हाँ हमें पता था, बहुत चालू बच्चा है, सही में बहुत ही भयंकर चालू बच्चा है, पहले पढ़ लियो। अच्छा नौवें का दे रहे हो, ठीक है, दसवें पे आओ फटाफट से। भारत माता जो शीर्षक चित्र है वो किसने बनाया है? हम्म, बिल्कुल आंसर होगा ऑप्शन ए, ये है अवनींद्रनाथ टैगोर ने। चलो आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जे जे स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना कब हुई थी? <laughs> बताइए क्या होगा, बताइए क्या होगा, जे जे स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना कब हुई थी? चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। ऑप्शन सी, ये है अठारह सौ सत्तावन। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस चित्रकार ने <clears throat> किस चित्रकार ने शांति निकेतन के चीनी भवन की दीवार पर नटीर पूजा भित्ति चित्रण किया है? बताइए क्या होगा, निर्माण किया है, क्या होगा 112 का?
हाँ बताइए इसको क्या होगा? शाबाश, ऑप्शन सी होगा, नटीर पूजा की बात हो रही है, ना से नटीर ना से नंदलाल बोस, याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भारत में पुनरुद्धार कला आंदोलन मतलब रिवाइवलिस्ट आर्ट मूवमेंट के अधिनायक कौन थे? बताइए। रविन्द्रनाथ टैगोर थे क्या? कौन थे बताइए 113 पे। हम्म, सभी लोग बताएंगे। और आंसर की अगर बात कर लेंगे हम लोग तो आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ये है अवनींद्रनाथ टैगोर, ठीक है। आगे चलते हैं। प्रसिद्ध चित्र है द अरेबियन नाइट्स, किस कलाकार से संबंधित है बताइए। चौदह नंबर पे आएंगे। वेरी गुड, आंसर होगा आपका option D Abanindranath Tagore. Indian sculpture and painting ये ग्रंथ जो है ये किसका है? पर्सी ब्राउन का है क्या? बताइए किसका है ये ग्रंथ? इंडियन स्कल्पचर एंड पेंटिंग पूछा गया है आपसे। वेरी गुड, आ जाइए जल्दी से फटाफट से आंसर करेंगे सभी बच्चे, और एक बार क्लास को फटाफट से सभी तक शेयर करेंगे। हाँ वेरी गुड, कमल नारायण जी आ गए आप। हम्म, ऑप्शन बी भूल गए थे क्या कि मैम भी पढ़ाती हैं? हाँ ऑप्शन बी ईवी हैवेल हो जाएगा। आगे चलते हैं। प्रसिद्ध चित्र है कमल पत्र पर अश्रुपात, कागज पर जल रंग और वॉश के माध्यम में बनता है। इसके चित्रकार पूछे गए हैं राजा रवि वर्मा, अवनींद्रनाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर, असित कुमार हलदार। बताइए 16 नंबर का क्या होगा? हाँ सभी लोग बताएंगे 16 पे। वेरी गुड, आंसर की बात कर लेते हैं। ऑप्शन बी होगा, ये है अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बताइए portrait of a lady at Mrs Modi's house, ये अमलांकन, ये चित्र किसका है पूछा गया है आपसे। नंदलाल बोस का है। बताइए क्या है, चार ऑप्शन है आपके सामने, बताइए तुरंत। फिर हम आधुनिक और समकालीन कलाकार की तरफ फिर बढ़ते हैं। बताइए फटाफट से option C, option C Mukul Dey, ठीक है। हमें सबके नाम याद हो गए हैं सच में, जितने भी ओल्ड स्टूडेंट हैं ना एक बार सामने आ जाए, हम सबको बता देंगे कि हाँ ये बहुत पहले से जुड़े हुए हैं हमसे। बताइए वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस, और जो डेली बच्चे जुड़ रहे हैं उनको तो भूल ही नहीं सकते। ये जितने भी नाम अपने सामने आ रहे हैं ना, ये सभी ओल्ड स्टूडेंट हैं हमारे, सब पढ़ रहे हैं बहुत टाइम से। बताइए 118 पे क्या होगा, सभी बताएंगे। किस मूर्धन्य कला प्रेमी के निजी प्रयास से पटना में कला महाविद्यालय की स्थापना होती है? 118 पे आइए। हम्म, ऑप्शन सी ये है बैरिस्टर राधा मोहन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अन्नपूर्णा एवं गांधारी किस चित्रकार की कृतियां हैं? राजा रवि वर्मा, एम एफ हुसैन, नंदलाल बोस, अवनींद्रनाथ टैगोर। बता दीजिए 119 का क्या होगा?
हाँ काफी बच्चे ओल्ड हैं, बहुत ओल्ड हैं। 19 पाएंगे, अन्नपूर्णा और गांधारी की बात हो रही है, ऑप्शन सी हो जाएगा नंदलाल बोस। ठीक है, आगे बढ़, अरे भाई हाँ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो पूछा जा रहा है दसपुर की दुल्हन क्या है? दसपुर की दुल्हन उन्नीस सौ तिरासी में बनता है, इसके चित्रकार पूछे गए हैं कौन है बताइए? रामगोपाल विजयवर्गीय हैं क्या? बताइए क्या होगा? हम्म एक सौ बीस, आओ जल्दी से। हाँ शाबाश, वेरी गुड, ऑप्शन ए यही हो जाएगा, रामगोपाल विजयवर्गीय। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। तो पूछा जा रहा है वर्ष उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में महिला कलाकारों की प्रथम विशाल प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ पर हुआ है? मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़, दिल्ली। बताइए फटाफट से 121। हम्म आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। हाँ रुको मत करिए, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है विनोद बिहारी मुखर्जी का प्रसिद्ध चित्र है प्रोसेशन शोभा यात्रा, ये कहाँ पर सुरक्षित है बताइए? कौन सी दिल्ली में है सुरक्षित बताइए? चार प्रकार की दिल्ली है आपके सामने, अब कौन सी वाली दिल्ली में सभी लोग बताएंगे। प्रोसेशन शोभा यात्रा कहाँ सुरक्षित है ये पूछा गया है आपसे। हम्म याद रखना है ये अपनी पहले नंबर की जो दिल्ली है राष्ट्रपति भवन संग्रहालय नई दिल्ली में इसको संग्रहित किया गया है। ठीक है, चलिए तो यहां से आपके जो बंगाल वाले थे ना वो कंप्लीट हो जाते हैं। अब हम चलते हैं अपने आधुनिक वाले कलाकार पर। चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, बताइए सशक्त रेखांकन के लिए कौन जाने जाते हैं? बताइए फटाफट से करेंगे सभी लोग। जो सशस्त्र रेखांक अरे सशस्त्र रेखांकन के लिए कौन जाने जाते हैं? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, अब आपको बताना है कि इनमें से कौन राइट आंसर आपके सामने होने वाला है। सभी लोग एक बार जोरदार तरीके से फटाफट से कमेंट करेंगे कि हाँ समझ में आ रहा है, सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, मजा आ रहा है क्लास में। बताइए जल्दी से फटाफट से। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और क्लास पसंद आ रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते रहना है। ठीक है, आ जाइए जल्दी से। हम्म कहाँ गया भाई? चलिए ठीक है, हम्म, पहले नंबर पे चली गई आवाज, आवाज चली गई, नहीं गई, यहीं पर है आवाज, ठीक है। हाँ बताइए, सशक्त रेखांकन के लिए पूछा गया है तो यही है अपने प्यारे से के के हेब्बर, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है, हाँ ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृता शेरगिल ने शिक्षा कहाँ से प्राप्त की है? बताइए। शांति निकेतन, मुंबई, पेरिस, जयपुर। सेकंड का क्या होगा? हम्म सेकंड नंबर पे आएंगे, शिक्षा कहाँ से ली है पूछा गया है, तो आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ये है पेरिस से ली है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, के के हेब्बर के अंतिम दिनों की जो चित्रशैली है वो कौन कैसी है? वास्तवधर्मी, शास्त्रीय, रेखात्मक, अलंकारिक। बताइए, के के हेब्बर के अंतिम दिनों की चित्रशैली पूछी जा रही है। वेरी गुड, थर्ड पे आएंगे फटाफट से, शाबाश, ऑप्शन सी ये रेखात्मक है, ठीक है। आगे चलते हैं, रंगों का सम्राट किसको बोलते हैं? बताइए। नंदलाल बोस को, एम एफ हुसैन को, किसको बोलते हैं रंगों का सम्राट? वेरी गुड, शाबाश, आंसर पे आइए फटाफट से। रंगों का सम्राट किसको कहते हैं? बहुत सही, ऑप्शन सी ये है अब्दुल रहमान चुगताई को हम बोलते हैं, ठीक है। हम्म, अब्दुल रहमान चुगताई किसके शिष्य थे? ए एन टैगोर के, नंदलाल बोस के, ई बी हैवल के या फिर यामिनी राय? बताइए फिफ्थ का क्या होगा? ये जो गदर सीरीज, गदर सीरीज करवा रहे हैं ना हम आपको, ये आप लोग बिल्कुल से रट के रखिएगा, क्योंकि कोई भी एग्जाम हो, हर एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। चाहे टीजीटी दे दीजिएगा, पीजीटी, एलटी ग्रेड, कोई भी एग्जाम दे दीजिएगा, bpsc हो, केवीएस हो, एनवीएस, डी ट्रिपल एस बी, कोई भी एग्जाम, हर एग्जाम के लिए इक्वल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑप्शन ए ये है ए एन टैगोर। आगे पूछा जा रहा है प्रोफेसर के एस कुलकर्णी कौन से कला संस्थान से जुड़े रहे हैं? बताइए। और bpsc वालों अच्छे से पढ़ लो, ठीक है, क्योंकि आप लोगों का एग्जाम नजदीक है तो आप लोगों के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप ही लोगों की वजह से ये थोड़ा फास्ट करवा रहे हैं हम। बताइए क्या होगा सिक्स का? हाँ, आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, संगीत एवं ललित कला महाविद्यालय बीएचयू आंसर होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, प्रख्यात चित्र बैल के चित्रकार कौन है? एन एस गायतोंडे हैं, शांति दवे, राघव कनेरिया, के एस कुलकर्णी। बताइए क्या होगा सेवेंथ का? हम्म, आंसर याद रखना है option D K S Kulkarni. Next है, अमृता शेरगिल ने किस होटल में अपने चित्रों की प्रदर्शनी की थी? बताइए। ये पेज थोड़ा धुंधला है, आगे सही हो जाएगा। बताइए एट्थ का क्या होगा?
शाबाश, ऑप्शन ए मुंबई के ताज होटल में की थी, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट पे आते हैं, एन एस बेंद्रे क्या थे? चित्रकार थे, मूर्तिकार, थिएटर आर्टिस्ट, छापा चित्रकार। कौन थे ये बताइए? एन एस बेंद्रे कौन थे? तो ये मेनली चित्रकार थे, याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। रामगोपाल विजयवर्गीय ने मेघदूत का चित्रण कौन सी पद्धति में किया है बताइए? तेल रंग में, वॉश पद्धति में, टेम्परा में, पेस्टल रंग में। क्या होगा आंसर? मेघदूत का चित्रण कौन सी पद्धति में? बहुत सही, शाबाश Sunil ji, very good. Option B हो जाएगा वॉश पद्धति में। गजगामिनी और मीनाक्षी नामक फिल्मों का निर्माण किसने किया है? एन एस बेंद्रे। पता है आप लोगों को, अभी हम कलाकारों की स्टार्टिंग कर दी है हमने, आज से रात को नौ बजे से स्टार्ट हो गए हैं आपके अवनींद्र नाथ, ठीक है। जितने भी कलाकार हैं ना, उनकी जब आप जीवन शैली पढ़ेंगे ना, सच में इतना इंटरेस्ट जग जाएगा आप लोगों को चित्रकारों पर। सच में आज की क्लास लीजिएगा, फिर कल ऐसे धीरे धीरे दो ती, दो से तीन कलाकार लीजिएगा ना, तो आप लोगों को बहुत अच्छे से मजा आने लगेगा हर कलाकार के बारे में जानने का। क्योंकि ये लोग ना इतने मतलब इतने, अब क्या ही बताएं, आप लोग पढ़िएगा तो समझ में आएगा कि, कि किस टाइप के लोग थे ये। हम्म चलिए आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन सी होगा एम एफ हुसैन, ठीक है, हाँ हुसैन चच्चा। <laughs> चलिए आगे, एन एस बेंद्रे किस विश्वविद्यालय में प्रधानाध्यापक थे बताइए? दिल्ली में थे क्या, लखनऊ में, बड़ौदा, मुंबई? कहाँ पर थे ये? क्या होगा? हाँ, आर्ट इज अ लाइफ. और इन लोगों की लाइफ जब पढ़ेंगे ना तो सच में मतलब लगेगा, ताज्जुब होगा कि ऐसे ऐसे लोग भी मतलब इतना ज्यादा फेमस हुए हैं और बहुत ख्याति प्राप्त हुई है इनको। ऑप्शन सी ये है बड़ौदा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एन एस बेंद्रे का शिष्य नहीं है? K S Kulkarni, G R Santosh, Shanti Dave, Ghulam Mohammad Sheikh. बताइए थर्टीन का क्या होगा? हम्म, आंसर होगा ऑप्शन ए, ये है किस, के एस कुलकर्णी। नेक्स्ट है, किसकी आत्मकथा चित्रकर उन्नीस सौ उन्यासी में बनती है? एक महत्वपूर्ण पुस्तक है, बताइए क्या होगा, किसकी पुस्तक है ये चित्रकर? फोर्टीन। चलिए आते हैं आंसर की तरफ, ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है विनोद बिहारी मुखर्जी की है, ठीक है। आगे चलते हैं, निम्न पूछा गया है भारतीय कलाकारों में से एक बिंदुवादी कलाकार पूछे गए हैं। बिंदुवादी की बात हो रही है तो कौन है बिंदुवादी बताइए? लगभग ढाई सौ से अधिक क्वेश्चन है ये जितने भी आपके बंगाल के हैं, बताइए क्या होगा फिफ्टीन का? हम्म आंसर होगा ऑप्शन सी, ये है एन एस बेंद्रे, ठीक है। आगे चलते हैं, अमृता शेरगिल का जन्म कहाँ पर होता है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सिक्सटीन, बिल्कुल आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन सी होगा, ये है हंगरी में। ठीक है, आगे अम, अब यहाँ से सही है। बताइए अमृता शेरगिल को भारतीय कला की जो प्रेरणा मिली है वो सबसे पहले कहाँ मिली है? ये अमृता शेरगिल भी बहुत मतलब देखने में तो बहुत ज्यादा मतलब बहुत ब्यूटीफुल हैं और इनका जब काम देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि मतलब कितना हाई लेवल से इन्होंने काम किया है। हाँ, सेवनटीन पे आइए, ऑप्शन ए ये है अजंता एलोरा के चित्रों से। आगे चलते हैं, मकबूल फिदा हुसैन का जन्म कौन से शहर में होता है? दिल्ली, शोलापुर, भोपाल, सतना। बताइए एटीन का क्या होगा? चलिए वेरी गुड, ऑप्शन बी ये शोलापुर। ठीक है, आगे चलते हैं। अमृता शेरगिल के चित्रों को किसने प्रोत्साहित किया है? वॉन गॉग, पॉल गॉगिन, पाल गॉग और फिर है पिकासो, फिर यामिनी राय। क्या होगा? हाँ, वीडियो रात में नौ बजे इस, रात, रात में नौ बजे आएगी। ठीक है, अरे आप लोग पढ़ेंगे ना, सच में आप लोग बोलेंगे कि अभी तक पता नहीं हम लोगों ने कैसे नहीं पढ़ा। अब आप लोग जो पढ़ेंगे ना, जो हम पढ़ाएंगे रात में नौ बजे आएगी क्लास आपकी, उसको जरूर पढ़िएगा। आप लोगों को चित्रकार सच में ऐसे याद होंगे, आप लोगों को बिल्कुल कहानी की तरह पूरा याद हो जाएगा, मतलब लगेगा ही नहीं कि ये सब हमें मतलब टफ लगता था। ऑप्शन डी ये है यामिनी राय। ठीक है, खैर अवनींद्रनाथ टैगोर तो बहुत सीधे साधे पर्सन थे, तो इनकी तो बहुत मतलब अच्छे से पढ़ाया है हमने, बाकी लोगों को देखेंगे ना तो पता चलेगा। पूछा है एम एफ हुसैन की किन आकृतियों को उनकी पहचान के साथ जोड़ा जाता है? बताइए, घड़ियालों को, गायों को, घोड़ों को, बकरियों को। बताइए ट्वेंटी नंबर पे क्या होगा? जब आप एम एफ हुसैन को पढ़ेंगे ना तब आप लोगों को हंसी आएगी सच में, देखिएगा जब हम पढ़ाएंगे ना उसको तो देखिएगा। हाँ, ट्वेंटी का आंसर होगा ऑप्शन सी, इन्होंने घोड़ों को चित्रित किया है। ठीक है, और इनकी लाइफ स्टाइल तो बहुत ही अच्छी थी। <laughs> चलिए, वधू का श्रृंगार पूछा जा रहा है नामक जो चित्र है वो किसने बनाया है? रविन्द्रनाथ टैगोर, रामनी, यामिनी राय, राजा रवि वर्मा, अमृता शेरगिल। बताइए ट्वेंटी वन। और जो लोग ये क्लास को बाद में देख रहे होंगे तो आप लोग एक काम कीजिएगा, अगर चित्रकारों को देखना है तो ऊपर सर्च कर दीजिएगा बाई VFE चैनल, मतलब जैसे अवनींद्रनाथ पढ़ना है तो Abanindranath Tagore by VFE class या फिर वैष्णवी मैम। ठीक है, आ जाएगी क्लास आपके सामने। ऑप्शन डी ये है अमृता शेरगिल। नेक्स्ट है अमृता शेरगिल की मृत्यु होती है कहाँ पर? कानपुर में, लखनऊ सॉरी गोरखपुर में, लाहौर में, बुडापेस्ट में। क्या होगा ट्वेंटी टू?
हाँ, आंसर होगा ऑप्शन सी, ये है लाहौर में। आगे चलते हैं, अमृता शेरगिल के चित्रों में किस भावना की झलक अधिक दिखाई पड़ती है? शांति, विषाद, उन्मुक्ता, उल्लास। बताइए। 23। हम्म, आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ये है विषाद। नेक्स्ट, एम एफ हुसैन का पूरा नाम पूछा जाता है। देखिए नाम भी पूछ लिया जाता है कि इनका पूरा नाम क्या है। बताइए। 24, यही है अपने मकबूल फिदा हुसैन, ठीक है, फिदा हो जाते थे। आगे चलते हैं, भारतीय विषयों को पाश्चात्य शैली में किसने चित्रित किया है? सुधीर रंजन खास्तगीर, यामिनी राय, हलदार, अमृता शेरगिल। 25, बताइए क्या होगा आंसर। चलिए वेरी गुड, हाँ बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी हो जाएगा, ये है अमृता शेरगिल, ऑप्शन डी होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, जमीन को किसने बनाया है? हुसैन ने, हलदार ने, पिकासो ने, आरा ने। बताइए किसने बनाया है जमीन, और याद रखना है ये बनती कब है? 1955 में, ठीक है। बताइए, हाँ 26 पे आ जाइए, वेरी गुड, शाबाश, ऑप्शन ए होगा, हुसैन ने इसको बनाया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रसिद्ध चित्र है नीली रात उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में बनता है। इनका चित्र किसने चित्रित किया है? Haldar, Yamini Rai, M F Husain, N S Bendre. क्या होगा 27 का? हम्म, आंसर होगा ऑप्शन सी, ये है एम एफ हुसैन, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है मदर टेरेसा का चित्रण किसने किया है? रजा ने, हुसैन ने, हलदार ने, नंदलाल बोस ने। बताइए, शाबाश। 28 पे आइए, हाँ ऑप्शन बी हुसैन ने, ठीक है, हाँ चच्चा ने। <laughs> चलो आगे है, through the eyes of a painter नामक फिल्म किसने बनाई है? करण जौहर, एम एफ हुसैन, ज्योति भट्ट, महेश भट्ट। बताइए 29, through the eyes of a painter, बिल्कुल आंसर याद रखना है option B M F Husain ने। आगे बढ़ते हैं, एम एफ हुसैन की मृत्यु कहाँ पर होती है? London, Qatar, Bharat, New York. 30 पे आएंगे फटाफट से, और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। शाबाश, 30 पे आइए। हम्म, ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है लंदन, ठीक है। तो इस तरह से आज हमने 30 क्वेश्चन कर लिया और 31 क्वेश्चन जो है ना ये आपको घर से करके लाना है और बताना है कि माधुरी दीक्षित पर जो फिदा हो मतलब कि श्रृंखला बनाई है, अभी तो खैर यही है, चलिए ठीक है, इसी को बताना है कि माधुरी दीक्षित पर जो चित्र श्रृंखला बनाई है वो किसने बनाई है, ये बताना है आपको, ठीक है। तो ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आखिर इसका आंसर क्या होने वाला है, ठीक है। हम्म, अब बताइए क्लास कैसी लगी, मजा आया कि नहीं आया? और एक चीज़ याद रखिएगा, रात को 9 बजे जो क्लास आ रही है कलाकारों की, उनको बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक है। उनको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि कलाकार जो है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो पार्ट होता है आपके सिलेबस का वो कलाकारों का ही होता है, ठीक है। तो आपके ऐसे ही धीरे धीरे हम एक एक कलाकार करवा देंगे और ज़्यादा लंबी क्लास नहीं होगी, मुश्किल से 20 से 22 मिनट या 25 मिनट की क्लास हुआ करेगी, ठीक है। हाँ मैम, आप बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you killer gaming, thank you, nice session ma'am, thank you so much BPSC teacher, very good, very interesting topic and class, thank you thank you thank you. हाँ मज़ा आ गया। एक बार ये जो जितने भी आप लोग कमेंट किया करते हैं यहाँ पर, एक बार थोड़ा सा बाहर भी कर दिया करिए, ताकि लगा करे कि हाँ क्लास में जान होती है, ठीक है, क्योंकि ये वाली चैट नहीं बढ़ता है कोई भी, ठीक है। हाँ आज हमने 31 करवा दी है, ठीक है, कल हमें थर्टी टू, थर्टी वन से ही स्टार्ट करना है, ठीक है। तो डेली जितने भी क्वेश्चंस, डेली जितने भी क्वेश्चंस हम करवा रहे हैं वो सभी आपको पढ़ने हैं, ठीक है। मैम आपका शॉर्ट वीडियो, हाँ शॉर्ट वीडियो जो डाल रहे हैं ना इस टाइम पर, आज हमने सब आ, क्या नाम क्या बोलते हैं, आज हमने कौन सी वीडियो डाली थी, आज हमने कोई एक वीडियो डाली थी, शॉर्ट वीडियो जो डालते हैं उनको आप लोग, ठीक है, जितने भी शॉर्ट वीडियो डालते हैं उनको जरूर पढ़ लिया करिए, ठीक है। क्या बोल रहे हैं आलोक साधना जी, हम समझ नहीं पा रहे हैं आपकी बात को। हाँ बताइए शबनम जी क्या बात है, ठीक है। तो देखिए ये जितने भी क्वेश्चंस हो रहे हैं ना सारे इंपॉर्टेंट है। और देखिए जो bpsc वाले हैं बच्चे उनके लिए बोल दें, bpsc वाले बच्चे बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बार बार रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है, बार बार रिवीजन कर लीजिएगा और इन्हीं क्वेश्चन को देखिएगा आपके एग्जाम में 100% मिलने वाला है, ठीक है। आप लोग देखेंगे, कोई भी एग्जाम दे के देख लीजिएगा, आर्ट सब्जेक्ट का कोई भी एग्जाम दे के देख लीजिएगा, फुल चैलेंज है, यहाँ से क्वेश्चन मिलने वाला है, ठीक है। राजा रवि वर्मा के ऊपर मैंने शॉर्ट वीडियो देखी, काफ़ी अच्छी लगी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ थैंक यू किलर गेमिंग। जितनी भी वीडियोस मिलेंगी ना आपको एकदम टू द पॉइंट मिलेंगी और आपके एग्जाम के रिलेटेड ही मिलेंगी। रात को 9 बजे सभी को जुड़ना है कलाकारों की क्लास में, ठीक है। चलिए ऑफ करते हैं अब, हाँ चलिए।
Ma'am bpsc nine to ten के लिए भी पैटर्न चेंज हुआ है, इसका तो हमें अब मालूम नहीं है, हमने देखा नहीं है। वैसे सिक्स टू मतलब वन टू फाइव के लिए चेंज हुआ है शायद पैटर्न, वन टू फाइव के लिए, सिक्स, नाइन टू टेन का तो हमें नहीं है मालूम, देख लीजिएगा आप लोग, नोटिफिकेशन आया होगा। हाँ, इनका रिवीजन चलता रहेगा, इनका रिवीजन हम करवाते रहेंगे, बार बार करवाएंगे इनको, इन क्वेश्चंस का रिवीजन बार बार करवाएंगे हम, ठीक है। हम्म, जितने भी क्वेश्चंस हमने आज तक करवाए हैं ना, उनका रिवीजन आपको चाहे सुबह आठ बजे मिले, चाहे दो बजे मिले दोपहर में, चाहे रात को सात को आ, मतलब शाम को सात बजे या फिर रात को नौ बजे, इन चार क्लासेस में आपको घूम घूम के वही क्वेश्चन मिलते रहेंगे। बस आपकी शर्त यह है कि चारों क्लासेस आपको पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। हाँ हाँ, हम्म, सब कुछ सेम है, रवि जी कह रहे हैं सब कुछ सेम है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। हम्म, वन टू फाइव का हमने सुना है कि हाँ चेंज हुआ है, लेकिन नाइन टू टेन का ये लोग बता रहे हैं तो हो सकता है कि ना हुआ हो, ठीक है। चलिए अब ऑफ करते हैं हम।